एक concrete mixture machine का longevity के लिए क्या क्या चेक करना जुरूरी है आज का वीडियो का टॉफिक एक concrete mixture machine के उपर है कि ये concrete mixture machine का क्या क्या चेक करना जुरूरी है आगर आप एक concrete mixture machine पार्चेस करना चाते है या फिर कोई आपके पास एक concrete mixture machine है तो वो mixture machine का क्या-क्या आपको check करना जुरूरी है ताकि आपका mixture machine का longevity जाधा रहा है तो सबसे पहले बात करते हैं यह जो concrete mixture machine है यह one-back capacity का mixture machine है और यह fully mild steel का drum देया गया यहां फे और यह mixture machine काफी heavy mixture machine है यह हमारा सुरूम से मिल जाएगा आप लोगों को अगर आप purchase करना चाहते हैं तो यह जो mixture machine है यह mixture machine का क्या-क्या देखके आप समझ पाईएगा कि यह mixture machine heavy quality का mixture machine है तो क्या-क्या check करना चाहिए वही यह वीडियो में discuss करेंगे तो वीडियो का अंतक बने रही है तो दोस्तो यह जो concrete mixture machine है यह mixture machine आपको दिखाई दे रहा है यह one-back capacity का mixture machine है machine का सबसे important चीज होता है यह ड्राम को घुमाने वाला जो चीज पीनियाम इसका देखिए इसका यह जो पीनियाम है यह पीनियाम पहले आपको चेक करना पड़ेगा यह पीनियाम है भी पीनियाम दिया जा रहा है की नहीं ठीक है यह पीनियाम अगर light दिया गया तो मालीजे बहुत ज़्यदी यह पीनियाम कतम हो जाएगा ठीक है तो यह सबसे पहले चेक करना है कितना मोटा दिया जा रहा है, कितना MM का DRAM दिया जा रहा है, कुई जगा पर इसको MM में हिसाब करता है, कुई क entitled चांप करते हैं, क्यूrition आपि यह MS का बना वा रहता है, ठीकर? तो यह DRAM का THIKNESS देखने के लिए आपको यह DRAM का अंदर एक बार चेक करना पड़ेगा, तो देखे यह ड्राम को घुमाया और इसका अंदर अभी आप क्यामरा डालने के कोशिस करेंगे यहां पे देखिए यहां पे यहां पे आपका थिकनेस नजर आएगा यहां पे यहां पे यहां पे ड्राम का थिकनेस आपको नजर आएगा ठीक ही तो यह थिकनेस से आपको पत फाट रहता है क्वालिटी का वो हो गया यह ड्राम सेट का ठीक है यह ड्राम सेट आपको मजबूत मोटा लेना चाहिए थिकनेस में थोड़ा मोटा हो ऐसा ड्राम आपको लेना चाहिए दूसरा बात आता है कि इसका जो टायार टायार आपको यह सेगनेन चल जाता है टायार म मिल जाएगा लेकिन रिकॉंडिशनल टायर भी चल जाएगा कोई प्रॉब्लेम इसमें नहीं आता है ठीक है और एक चीज़ धेन रखना जुरूरी है वह स्टेरिंग साइड तो स्टेरिंग साइड में आपका जो पीनियाम होता है बड़ा वाला वह पीनियाम जितना बड़ा होगा स्टेरिंग का वार्प करना उतना ही आसान होगा नेक्स्ट और एक चीज़ आपको धेन देना पड़ेगा वह होता है यह आर्म ठीक है जहां पे यह ड्राम बैठता है यह आम आपको चेक करने ला कि इसका थिकनेस कितना दिया जाता है तो कोई मिला के एक तो चेक कर लेना है इसका थीकनेस आपको चेक करना है ठीक है तृसरा हो गया इसका जो आम होता है यह चेक जूरुरी है 4被 चीज़ अब चेक रिएगा यह चार चीज अगर ठीक ठाक रहे तो वह मिक्चन मिशिन आप बंतर के कह सकते हैं कि यह विक lasciar मिशिन है और इसका ला और आल ओवर इंडिया में ट्रांस्पोर्ट को थूरू माल चला जाएगा आपका तो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजेगा और हमारा चैनल में अगर आफ फास्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस कर दीजेगा थैंक्स पर वाच एक चैनल में टया थैंडियों राड़ झो तो है एक टूर्ली में में इन्सयां है योहिएगर टीजेगरी तो खीजेगी झाय दूर वास्ट यह में घ्च चरू फोारे भाउट को पार एक यह भाटर से